है अज़ा प्रेंड्स आपको स्वागत है मेरे किच्ण में में आपकी अफसरा आज में लेकर आए हूँ ठंडी कम वसम में गर्मा गर्म पकोड़े आज में बनाओंगी फुल गोवी की पकोड़े मैंने लिए हैं मीडियम साइज के फुल गोवी जो में इसको दो के रख हैं अब हम इसमें क्या-क्या डालेंगे हमें चाहिए बारिक कटी हुई प्याज बारिक कटी हुई अब कटामाटर बारिक कटी हुई धनिया पत्ता और हरी मिर्ची आपकी जितने आप मिर्च खाना चाहते हैं उसी साफ से डालिए चाट मसाला जो आपके पकोड़े के टेस पॉडर और यह अधरक का पेस्ट आप अगर चाहे तो अगर कर सकते हैं अगर आपको पीसी भी पसंद नहीं तो आप बारीक-बारी काटके भी डाल सकते हैं और एक अंडा अंडे डालने का यह हुआ कि अंदर से थोड़ा सब्सक्राइब और खाने में और ही अच्छा लगेगा और जो चावल का अटा में उसकर रहे हूं अगर आप स्रेप बेसन डाल के बना रहे हैं वह नॉर्मली डीप करके तो फिर ठीक है अगर आप इस तरह से बनाओगे तो व और फिला रहे छूड़ार करने को और शुट्रुस से बनाने से यह होता है कि आपका गूवी जो है तो बांद के रखेगा प्कोड़े को और खेलेगा और अच्छा बनेगा अब और हमने इस तरह से काटकाट कर लिया है इस तरह से काटने हैं जितना आपको पकड़ने में comfortable हो क्योंकि इसको हमें क्या करना है कदूकस करना है मैंने लिली है कदूकस इस तरह के जो हर घर पर रहता ही है किचन में अबलेबल आप अगर छोटे वाले से करें पहले हम छोटे वाले देख करके देखते कितना बारिक हो मैं ज्यादा बारिक भी नी चाहिए कहां है कि अच्छेवन घ्रप्रावा अश्यूण जादा बारिक हो दो मिलीकण लिए करें जादा पर जदेते हैंबले तो मोटे के क्या करेंगे यह ज्यादा बढ़ा है इससे मेडियम बलड तो इससे हम यूज चाहिए पুकस करेंगे तो हम जित्त ना हो सकते ये उतना भी इसको कद्दू-कषड करके ले लेगे आप चाहिए त्차 मिलन कुल द्रमां भी कर सकतेign a या फिर इसको जो डडर societ life जो हम भी सकते इससे बढ़ने चुछी और वो जो पहले बाद जो क्या था वो बहुत ही छोटो चोटो था चली तो सब को हम कद्दू कस करके रेडी कर लेते हैं चली अब हम इसको थोड़ा सा सॉफ्ट बनाएंगे जो इसका कच्छा पन है उसको निकाल देंगे वह कैसे निकलेगा थोड़ा से इसको फ्राय करना पड़ेगा हलका सा रोस्ट करने पड़ेगी बिना तेल की यह मैंने एक पैन बठा दिया है अब इसको ना हम सारे गोभी को हमने जतने कदुकस करें है इसको हम इसमें डालेंगे फोड़ा सा इसको थोड़ा सा इसको थोड़ा सा रोस्ट करेंगे ना इसको हरका सा भूल लेंगे तो क्या होता ना इसको जो कच्छा पन हो निकलाता है और यह थोड़ा सा सॉफ्ट भी हो जाता है तो क्या होता हम जब नमग भुदें के जड़ी सावी होचित और हमें बार में जब जरोद पड़ी कि थोड़ा से जालेंगे जादा निहाँ डालेंगे नमक क्योंकि मैं डाल दी है नमक अब इसको हम मीडियम आच में पांच मिलिट इसको पकाएंगे अइसे इधर उदर इसको गुमाएंगे ठाथा ही गुंद जाए और इधार साफ्ट जातानी 5 मिलिट में इसको मैंने थोड़ा सा भूल लिया था तावो में तो यह हलका सा नरम हो गया है यह हलकी से गरम थी और सॉप्ट भी हो गया है काफी तो हमें ऐसे ही चाहिए कच्छा पन इसका निकल गया है अब जो जो हमें रख्या सारा डाल देते हैं प्याच टमाटर दनीपत ज्यादा डालें ज्यादा अच्छा लगेगा मिर्ची भी चाट मसाला लाव मिच पॉडर थोड़ा सा अद्रक अब डालेंगे थोड़ा सा नमक डालेंगे क्योंकि अल्यडी नमक हमने डालेंगे अभी टमाटर प्याज हमने मिक्स किया है तो बड़ा सा नमक का कम हो सकता है तो बस ज्यादा नहीं डालेंगे अब इसको हम मिला लेंगे हलकी हातों से पहले ज्यादा दम लगा के नहीं इसको मूच लिए में चावल का अठाव पहले एक चमंच, दो चमंच, करीट तीन चमच पहले हम डालते हैं इसको मिलाते है चावल का आठा पता आपको थोड़ा से क्रिस्प सी भी देता है आथ वह डाल देती हो करीट 5-6 चमच मैंने डाल दिया है चावल काटा तो इतना यह इनाफ है और इसको ज्यादा भी डाल देंगे फिर आपको पकोड़े टाइट भी हो सकते हैं उसे साब से अनुमान से डालना है यह हमने डाल दिया अब हम इसमें डालेंगे बेशन जो कि हमारे पकोड़े को पकड़ने में मदद करेगा इसको टाइट करने में पहले हम तीन से चार चमच डाल के दिखते हैं अब इसको अच्छे से मिलाते हैं अब इसको मिलाते मिलाते ना यह एक लसा लसा सा पना जाएगा और तीन चमच डाल दिया मैंने बस अब नहीं डालेंगे अब इसको अच्छे से मिला लेते हैं कर दोसलों डाले से मावा अब बश्चे करते हैं मैंने सारा तयार कर लिए तयल जालते से और आप अगया करसे कषद नहीं आइए हम प्राइब बहूंते में एइंंगे तो आन्र से तेंगे अगर अगर रख्राइब अट त़िक्या च्छोटे बड़े ले च्रवाने केसेत आपऊनने के बनाने के बाड़े प्लहे हैं नॉर्मल मेडियम आच में ही इसको बनाना है इसे करके डालते जाएंगे और यह अपनी आप नीचे से फ्राइन होगा तो यह छोड़ देगा तेल उपर अपर आ जाएंगे हलके हलके तो हम इसको डारेट ऐसे बनाते जाएंगे और एक बात मेरे वीडियो थोड़े से लंबी होती है क्योंकि मैं बिल्कुल भी नहीं काड़ती हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से पता चले कि मैं कैसे बना रही हूँ और आपको बनाने में वीजी रहें कहां बाए कितनी लोग वीडियो बनाते हैं तो कटके पता चलता है कि कहां पर क्या मिस्टेक हो यह पता नहीं चलती है तो मैं पूरा आपको दिखाने कुस्स करती हो ताकि आपको पता चले अगर मेरी भी गल्ती होती हो तो आप बता सकते हो कि हाँ अब सराजी आपकी यह कुछ चीज़ा आप सिखाऊंगे कुछ चीज में सिखाऊंगी जितना आपकी कडाई में आसर क्या भुपना ही डालिये मेरा तो हो गया अब इसको दीमिया आप में पकने देते हैं जब तक यह जाएंगे तो आपने आप लिए पलटना सुरू जाएगा अब इसको पलट देते हैं आप पकोड़े देखके लगी रहा है कि यह बहुत अच्छी फलपी बनी है अब एक तरफ से इसका कलर बहुत अच्छी चेंज हो गई है अब यह दिरे दिरे इसका अच्छी से फ्राइब हो जाएंगे कि इतना अच्छा लग रहा है देखने में मैंने आज को बिल्कुल मीडिया में रखा है तो अब इस तरह से दीनी आज में सारे गोभी पकोड़े हैं जो तल के तयार कर लेंगे मेरा गर्वा गरव गोभी कोड़े बनके तयार हो गया और यह बहुत सॉफ्ट वनी है यह देखिए काफी सॉफ्ट और प्रिस्पी भी है और बहुत ही टेस्टी थी आधी तो मेने खाई चुकी बनाते बनाते बहुत अच्छी वनी है इसका अग्रीन चटनी के साथ या फी अग्हां के वीडियो आपको पसंद आएगु तो जरूर मेरी चैनल को स्प्राइब किजिएगा लाइक कीजिएगा और कमेंट और शेर करना न भूलेगा अगर आप फेस्बुक में देख रहे तो मेरे फेस्बुक पेज में भी आप लाइक करना न भूलेगा नेक्स वीडिय मिलते हैं कुछ अच्छी रेसीपि के साथ फिर से मिलते हैं थेंक यू